हेलो फ्रेंट्स, वेलकम टू शीजीबुटिल, आज आपको अफगान इस अलवार में आप डिजाइनर मोरी बनाना चिखाऊंगे, इससे सीखने के लिए आप वीडियो को आंट टर जरूर देखें अब दाएं सलवार की मोरी बनाने के लिए हमने ये इस तरीके से इसमें मोरी ली है 16.5 इंच ये डबल है यानि कि जब हम इसको खोलेंगे तो 33 इंच हमें इस तरीके से खुल के मिलेगी तो इसमें से हमें 8 इंच की मोरी बनाने इसमें हमें 8 इंच की मोरी तयार रखनी है इसम नाइन इंच अमनेस का एक्स्ट्रा लिया इसमें अब हम इसको इस तरीके से पहले इसमें चुननटे डाल लेते हैं पहले इस फुट को उपर उठाके इसमें हम नीडिल लगा लेंगे इस तरीके से हमने इसमें इस त्रीके से चुनट डाल नहीं है कपड़े की लेंद एंट इनन अफ इंच और डेथ है और पने चार इंच तो हम इतनी मोरी इसकी तयार करेंगे तो हम देख लें की हमारा इतना कपड़ा इसमें फड्रीक एक्स्ट्रा है तो हम इसमें फ़ास धावा निकाल के इस तरीके से इसको इकवल कर लेंगे यह हमारा अब इकवल है अब पहले हम इस मोरी के उपर डिजाइन बना लेंगे इसकी मोरी में डिजाइन बनाने के लिए हम इस तरीके से इसमें निशान लगा लेंगे तीन पूना इंच के निशान के नदने निशान कोड़ा लगा लेंगे अब आप आटने युशान को स्थेजसे मिला लेते हैं हीइचरों और ता reduces त्जिसान ब॥ा अब जितनी हमें इसकी मोरी रखने है इस तरीके से डबल करके देख लें हमें इसकी मोरी रखने है एट इंच इस तरीके से यहां पर इनिशान लगाएंगे और यहां से हम अपन डिजाइन डालना शुरू करेंगे यह हमने फोड लेयर वाला इस तरीके से इसमें सुई में धागा डाल लिया है और इसमें हम यह मोती वाले की जैन बनाएंगे करेंगे पूरे पूटम में बना लेंगे मौती की हमने इसकी बोटम में सारे मौती अटेच कर लिये हैं अब हम इसमें नीचे की तरफ ये लेस लगाएंगे ये लेस लगाने के पाद इसके उपर हम इस तरीके से थर्ड लेयर है इस पर हम इस तरीके से ये पट्टी लगा देंगे ये पट्टी हमने इस तरीके से आधा इंच चोड़ी लिया है इसको हम इसके उपर टैच कर लेते हैं अब इसको हम इसको नगे पर टैट्टी आए जान अब इसको नगे इसको नगे पर टैट्टी आए इस सबकरें सल्वार के ओपर इटेच कर लेंगे जते प्सक्टाइंग कर दो दो कर दो के दो के दो कर दो दो के दो के दो के घुजऑ है इस तरीके से हम नहीं है अब इसको पूरा तयार करने के बाद मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखाऊंगी तयार होने के बाद ही अफगाय सलवार की मोहरी का फाइनल लुक है अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें